दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ, मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे व्यूअर हैं, जो वे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं, मैं उस कमेंट को पढ़ता हूँ और मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन पर, इस कमेंट पर वीडियो बनाना चाहिए, तो मैं उसी कमेंट को, उसी क्वेश्चन को सेलेक्ट करता हूँ और उसी पर वीडियो बनाता हूँ। यहाँ पर मेरे एक सब्सक्राइबर का सवाल था कि अगर मेरे ऊपर सिविल केस दर्ज हो जाता है, यहाँ पर क्रिमिनल केस नहीं दर्ज होता है, यहाँ पर सिविल केस दर्ज होता है, क्या आप जानना चाहते हैं कि सिविल केस और क्रिमिनल केस में आखिर क्या डिफरेंस होता है? अभी तक आपको नहीं पता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं डिटेल में उस पर वीडियो बनाऊंगा। आप यहाँ पर आसान से भाषा में समझ लीजिए कि सिविल केस वही होता है जैसे कि कोई ज़मीन का केस है। यहाँ पर जो चेक बाउंस का केस होता है वह भी क्रिमिनल केस के श्रेणी में आता है। कई लोग सोचते हैं कि जो चेक बाउंस का केस होता है वह सिविल केस होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जो चेक बाउंस का केस होता है वह क्रिमिनल केस के कैटेगरी में आता है। तो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपके ऊपर कोई सिविल केस दर्ज हो जाता है और अगर आप स्टूडेंट हैं, आप छात्र हैं, आप कोई भी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो भी क्या आपके नौकरी होने में दिक्कत आएगी? दोस्तों, यहाँ पर आप समझ लीजिए कि अगर आपके ऊपर सिविल केस होता है तो सिविल केस में जनरली पुलिस एफआईआर दर्ज नहीं करती है। आपको कोर्ट में कंप्लेंट केस फाइल करना होता है और कोर्ट के माध्यम से ही सिविल केस दर्ज होता है। आमतौर पर पुलिस पहले इसमें केस दर्ज नहीं करती है। और मैंने अपने कई सारे वीडियो में एकदम क्लियर आपको बता रखा है कि अगर आपके ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस भी दर्ज हो जाता है, उसका दोष कोर्ट में सिद्ध न हो जाए, तो केवल एफआईआर दर्ज होने से यहाँ पर यह क्लियर नहीं होता है, स्पष्ट नहीं होता है कि आप दोषी हैं। तो अगर आप कोई भी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं और केवल केस दर्ज हुआ है तो यहाँ पर यह नहीं है कि नौकरी होने में कोई दिक्कत आएगी। बस यहाँ पर आपको बताना होता है कि आपके ऊपर एफआईआर दर्ज है या फिर नहीं और उस केस का आखिर क्या स्टेटस है। लेकिन हाँ, अगर आपको कोर्ट से सज़ा मिल जाता है या फिर फाइन भी कोर्ट आप पर कर देती है तो भी यहाँ पर आपको नौकरी होने में दिक्कत होगी और अगर नौकरी है तो चली जाएगी। अगर आप जानना चाहते हैं कि अगर आप नौकरी में हैं और आपको कोर्ट से सज़ा मिल जाता है या फिर कोर्ट आप पर फाइन लगा देता है तो फिर यहाँ आपके नौकरी का क्या होगा और नौकरी आखिर कैसे बचेगा, आप जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, फिर मैं उस क्वेश्चन पर, उस टॉपिक पर आपके कमेंट पर वीडियो बनाऊंगा। तो यहाँ पर क्रिमिनल केस में यही होता है। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि आखिर सिविल केस दर्ज होने पर क्या होगा। दोस्तों, अगर आपके ऊपर सिविल केस दर्ज होता है अगर मान लेते हैं कोई ज़मीन का ही केस दर्ज होता है तो यहाँ पर सिविल केस दर्ज होने पे आप एकदम क्लियर समझ लीजिए कि आपके नौकरी होने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। सिविल केस में यहाँ पर पनिशमेंट नहीं होता है। लेकिन हाँ, अगर मान लेते हैं ज़मीन का ही केस चल रहा है, सिविल केस ही चल रहा है, लेकिन बगल वाला पार्टी आप पर आरोप लगा रहा है कि आपने उसके साथ मारपीट किया, उसे जान से मारने की धमकी दी, तो यहाँ पर सिविल केस के साथ क्रिमिनल केस भी आपके ऊपर दर्ज हो जाता है, तो यहाँ पर फिर दिक्कत है। लेकिन फिर मैं बता दूं कि केस दर्ज होने से कुछ नहीं होता है जब तक कि आप कोर्ट से दोषी साबित नहीं हो जाए। यही कारण है कि कभी भी पुलिस किसी को गिरफ्तार करती है तो उसका जो चेहरा है काले कपड़े से ढक देती है। इसीलिए उसका चेहरा ढक दिया जाता है कि कल को अगर वहाँ कोर्ट से बाइज्जत बरी हो जाता है तो उसका फिर अपमान होगा, समाज में उसका नाम खराब होगा, लोग उसके चेहरे को देख लेंगे। इसीलिए अगर कोई भी अपराधी को पुलिस अरेस्ट करती है तो उसका चेहरा काले कपड़े से ढक देती है। दोस्तों, यही कारण है। तो दोस्तों, आपको क्लियर हो गया होगा कि सिविल केस दर्ज होने पर यहाँ आपके नौकरी होने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और कई मामलों में यह भी देखा जाता है कि सिविल केस के साथ क्रिमिनल केस भी आपके ऊपर दर्ज हो जाता है, तो क्रिमिनल केस दर्ज होने पर भी कोई दिक्कत नहीं है। बस ध्यान यह रखना है कि कोर्ट से आपको सज़ा ना मिले या फिर कोर्ट आप पर फाइन भी नहीं करे। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके मन में और कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूजर नेम है प्रीतेश वन फाइव एट फोर। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।